कल पता है, जब मैं अपने कमरे से बाहर निकल रही थी ना तो मुझे पता नहीं था कि नीचे कुछ पानी गिरा हुआ है। मेरा पैर पानी पे गया और मैं ज़ोर से स्लिप हो गई। ओ माँ, कमर पे बहुत ज़ोर से लग गई। पर कोई बात नहीं, थोड़ा सा मैंने दवाई लगाई, एक दो दिन में सही हो जाएगा। पर तुमको मालूम है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको अगर थोड़ा सा भी लग जाता है ना तो वो बहुत देर तक परेशान रहते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें सच में अगर थोड़ा सा भी लग जाता है ना तो वो बहुत दिनों तक परेशान होते रहते हैं। मतलब कुछ लोग ऐसे थोड़े नाजुक होते हैं। तुम कैसे हो? नाजुक या स्ट्रॉन्ग? हमारी आज की कहानी में एक ऐसे इंसान की बात है जो बहुत ज़्यादा नाजुक था। तो नाजुक कैसे था वो मैं तुम्हें बताती हूँ। एक बार क्या हुआ, एक राजा और एक रानी था। राजा रानी की एक लड़का था प्रिंस। प्रिंस बड़ा हुआ तो राजा रानी ने चाहा कि उनके लड़के की शादी कर दी जाए। तो उन्होंने प्रिंस से पूछा कि बताओ तुम्हें कैसी लड़की चाहिए? तो प्रिंस ने बोला, मुझे ऐसी लड़की चाहिए जो बहुत बहुत स्पेशल हो। रानी बोला कि तुम्हें खुद ढूंढनी पड़ेगी ऐसे बहुत बहुत स्पेशल लड़की। प्रिंस ने बोला, ठीक है तो मैं ऐसे करता हूँ, कल से मैं दूसरी कंट्रीज़ में जाकर प्रिंसेस से मिलता हूँ, जो मुझे पसंद आएगी मैं आपको बता दूँगा। ठीक है तो फिर अगले दिन प्रिंस ने अपना पूरा सामान पैक किया, कुछ नौकर को साथ में लिया और वो बारी दरबारी अलग अलग कंट्रीज़ में जाने लगा और वहाँ के प्रिंसेस से मिलने लगा। जब वो पहली कंट्री में गया और प्रिंसेस से मिला तो वो प्रिंसेस इतना बोलती थी, इतना बोलती थी कि वो चुप ही नहीं होती थी। और प्रिंस उसके सामने बैठा रहा बैठा रहा, जैसे ही प्रिंस बोलने की कोशिश करता, प्रिंसेस फिर अपनी बात रख लेती। प्रिंस को लगा, अरे बाबा, ये तो चुप ही नहीं हो रही है, अगर ये ऐसी करती रही तो मैं इससे बात कैसे कर पाऊंगा, मैं तो ज़िंदगी भर बोल ही नहीं पाऊंगा। नहीं, फिर प्रिंस गया दूसरी कंट्री में, वहाँ की प्रिंसेस से मिला। अब वहाँ की प्रिंसेस कुछ बोल ही नहीं रही थी, सिर्फ प्रिंस ही प्रिंस बोल रहा था। जैसे प्रिंस कुछ बोलता तो प्रिंसेस बोलती, मैं बोर हो रही हूँ। फिर प्रिंस कुछ बोलता, हंसाने की कोशिश करता, फिर प्रिंसेस बोलती, मैं बोर हो रही हूँ। प्रिंस को लगा, एल ये तो मैं कुछ भी बोलूँ बोर हो जाती है, अब इसके साथ कैसे मैं शादी कर सकता हूँ। फिर वो दूसरी कंट्रीज़ गया। कुछ कंट्रीज़ में प्रिंसेस ऐसी थी जो बहुत अच्छा गाना गाती थी, कुछ ऐसी थी जो बहुत अच्छा स्विमिंग करना जानती थी, कुछ बहुत अच्छी घुड़सवारी करना जानती थी और कुछ बहुत अच्छा लड़ना जानती थी। लेकिन इतनी सारी प्रिंसेस से मिलने के बाद भी प्रिंस को वो स्पेशल, वो ख़ास प्रिंसेस नहीं मिली। और फिर कुछ महीनों के बाद वो अपने घर पे आ गया। फिर राजा और रानी ने उससे पूछा कि तुम्हें मिली अपनी प्रिंसेस? तो प्रिंस ने सैड होके बोला कि नहीं मिली।
राजा बोला कि मुझे लगता है तुमने कम से कम सौ प्रिंसेस तो देख ली होगी। प्रिंस बोलता, मैंने हज़ार प्रिंसेस देखी है, लेकिन मुझे कोई भी अपने जैसे नहीं मिली जो बहुत स्पेशल हो। रानी ने बोला, कोई बात नहीं, तुम्हें मिल जाएगी, अभी तुम आराम करो, हम बाद में बात कर लेंगे। और फिर इसके कुछ दिन बाद क्या हुआ, एक दिन शाम होने वाली थी, लेकिन मौसम खराब होने लग गया। खूब सारे बादल आए, बारिश हुई, खूब कीचड़ हो गया। और तभी उसी शाम को राजा के महल के बाहर किसी ने नॉक किया। नौकर आया राजा के पास और नौकर ने बताया कि बाहर एक लड़की आई है और आपसे मिलना चाहती है। राजा ने उस लड़की को बुला लिया। वो लड़की बिल्कुल बारिश में भीगी हुई, उसके पूरे बाल खराब हो चुके थे, उसके पूरे कपड़ों में जगह जगह कीचड़ लगा। तो राजा ने उसे पूछा, बताओ तुम्हें मुझसे क्या काम है और तुम इस हालत में मुझसे मिलने आई हो? उस लड़के ने बोला कि मैं प्रिंसेस हूँ, मुझे पता चला कि आपके यहाँ का प्रिंस अपने लिए प्रिंसेस ढूंढ रहा है और जब मुझे ये बात मालूम चली तो मैं खुद ही उनसे मिलने के लिए आ गई। मैं आज सुबह ही आपके शहर के बाहर पहुँच गई थी, मेरी गाड़ी और मेरे नौकर वहीं पर थे, लेकिन दोपहर होते होते मेरा मन नहीं लग रहा था तो मैं उनको वहीं पर छोड़कर आ गई। जैसे ही मैं महल के पास पहुँचने वाली थी, बहुत तेज़ बारिश आ गई और बहुत कीचड़ था, इसीलिए मेरी ऐसी हालत हो गई। तब तक रानी भी वहाँ पर आ गई। रानी ने जब पूरी बात सुनी तो रानी ने बोला कि कोई बात नहीं, तुम चिंता मत करो, तुम आज रात आराम करो, हम कल सुबह बात करेंगे। रानी ने अपनी मेड्स को बुलाया, अपनी नौकरानी को, और उनको बोला कि इस प्रिंसेस के लिए एक कमरा तैयार कर दो। और कमरा तैयार करने के लिए उसे इंस्ट्रक्शन दिया कि कमरे में 21 गद्दे, 21 बेडशीट और 21 ब्लैंकेट लगा दो। मैं बताती हूँ कैसे लगाना है। मेड्स को लगा 21 गद्दे, 21 ब्लैंकेट, 21 बेडशीट, इतने सारों का करना क्या है? पर रानी ने कहा था तो उसे करना ही था। तो मेड गई और इतना सारा सामान लेकर के आ गई। रानी ने बोला, सबसे पहले नीचे एक गद्दा बिछाओ, उसके ऊपर एक बेडशीट और उसके ऊपर एक ब्लैंकेट, और ये सब बहुत सॉफ्ट होना चाहिए। फिर उसके बाद दूसरा गद्दा, फिर बेडशीट, फिर ब्लैंकेट, फिर तीसरा गद्दा, बेडशीट, ब्लैंकेट, और ऐसे करते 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 सारे गद्दे एक के ऊपर एक लगा दो। जब तक 21 गद्दे लगे तब तक वो पूरा बेड बहुत ऊपर पहुँच चुका था, इतना ऊपर कि वो छत को छूने वाला था। फिर रानी ने बोला कि तुम्हारे लिए मैंने बेड तैयार कर दिया है, अब तुम जा कर के इस पर आराम कर सकती हो, हम कल सुबह बात करेंगे। लड़की ने हाथ मुंह धोया, कपड़े चेंज किए, कुछ खाना खाया और उसके बाद वो लड़की यानी कि प्रिंसेस बेड के ऊपर कैसे चढ़े, वो रुक गई। तो फिर रानी ने एक सीढ़ी मंगवाई, सीढ़ी को लगाया गया। प्रिंसेस सीढ़ी पे चढ़कर बेड के ऊपर गई और सो गई।
जब अगले दिन सुबह हुई तो रानी खुद गई प्रिंसेस के पास गुड मॉर्निंग कहने के लिए। जब गुड मॉर्निंग उसने कहा तो प्रिंसेस की नींद ही नहीं खुल रही थी। वो बहुत कोशिश कर रही थी, लेकिन वो बहुत थकी हुई थी। प्रिंसेस सीढ़ी से नीचे उतरी। रानी ने पूछा, क्या हुआ? तुम्हें नींद अच्छे से आई? प्रिंसेस बोलती, नहीं, मुझे नींद अच्छे से नहीं आई, मुझे परेशानी हो रही थी। कोई बात नहीं, रानी ने बोला, आ जाओ, नाश्ता करते हैं, तब बात करेंगे। प्रिंसेस कैसे तैसे तैयार होकर के आई, लेकिन उसका चेहरा देख के लग रहा था कि वो पूरी रात नहीं सोई और वो बहुत परेशान है। आँखें बड़ी बड़ी सूजी हुई, चेहरा बिल्कुल उतरा हुआ। वो उन सबके सामने बैठ के खाना खा रही थी, लेकिन उसका पूरा चेहरा उतरा हुआ था। तो रानी ने बोला कि हाँ अब बताओ, कैसी रही रात? तुम्हें नींद आई ठीक से? प्रिंसेस ने बोला, माफ़ कीजिएगा, अब बुरा मत मानिएगा, लेकिन मैं पूरी रात नहीं सो पाई। मुझे कुछ बहुत परेशान कर रहा था। ऐसे लग रहा था जैसे मेरे गद्दे के नीचे कुछ चीज़ है और वो मुझे बहुत ज़ोर से चुभ रही है। ये सुनकर रानी बहुत ज़ोर से हंसने लगी। प्रिंस और राजा को समझ में ही नहीं आया कि इतनी ज़ोर से हंस क्यों रही है। तो रानी ने बोला, रुको, मैं बताती हूँ तुम्हें क्या प्रॉब्लम हो रही थी। रानी ने अपनी मेड को इशारा किया और मेड एक अच्छी सी सुंदर सी प्लेट पे एक छोटा सा मटर का दाना लेकर के आई। रानी ने बोला, ये देखो, ये था तुम्हारे उन बेड के नीचे, मैंने सबसे पहले वाले गद्दे के नीचे ये मटर का दाना रख दिया था और तुमको ये चुभ रहा था, इसलिए तुम्हें इतनी परेशानी हो रही थी। मतलब? प्रिंस ने बोला, ये क्या था? तो रानी ने बोला, ये यही था कि मैंने इसे गद्दे के नीचे मटर का दाना रख दिया था, जो उसको बहुत ज़ोर से चुभ रहा था, इसलिए परेशानी हो रही थी। मतलब ये इतनी नाजुक है, इतनी नाजुक कि एक मटर का दाना इसको परेशान कर रहा था। इसका मतलब तुम रियल में प्रिंसेस हो। अगर कोई और लड़की होती तो उसको फ़र्क नहीं पड़ता। एक रियल प्रिंसेस को ही इतना दर्द हो सकता था, वो इतनी नाजुक जो होती है। तो फिर ये सुन के प्रिंस ने बोला हाँ एग्जैक्टली, मुझे भी तो ऐसी प्रिंसेस चाहिए थी जो बहुत बहुत स्पेशल है। मुझे लगता है तुम ही मेरे लिए परफेक्ट हो और तुम ही बहुत बहुत स्पेशल हो। और फिर कुछ दिन के बाद उस प्रिंस ने उस प्रिंसेस के साथ शादी कर दी। <laughs> है ना? है। <laughs> जब मैंने सुना ना इस कहानी को तो मुझे पहले लगा कि सच में ऐसे हो सकता है क्या? कोई इतना नाजुक कि एक मटर का दाना उसको इतना परेशान कर रहा था। बट हाँ वो प्रिंसेस तो थी। उस प्रिंसेस को सच में बहुत परेशानी हो रही थी उस मटर के दाने से और वो थी इतनी नाजुक।